अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the course. आज हम बात करेंगे कि अपनी media kit कैसे बनाते हैं और एक media kit होती क्या है। जैसे कोई सीवी होता है लोगों का या पोर्टफोलियो होता है या बिजनेस कार्ड होता है, उस तरह इन्फ्लुएंसर्स की होती है media kit. ठीक है, ये आपका तरीका है अपना काम शो ऑफ करने का, अपनी अचीवमेंट्स शो ऑफ करने का और what you can offer brands, कि आपकी क्या कैपेबिलिटी है, आपका क्या लेवल है बेसिकली, ताकि लोगों को पता चल सके। उसी तरह जिस तरह लोग you know apply करते हैं जॉब्स वगैरह के लिए, तो वो अपना सीवी या पोर्टफोलियो से यही दिखाते हैं कि हमारा क्या लेवल है, हम कितने क्वालिफाइड हैं। उसी तरह इन्फ्लुएंसर्स की media kit होती है। ठीक है, तो आप ब्लॉगर हैं, व्लॉगर हैं, फोटोग्राफर हैं, वीडियोग्राफर हैं, जो भी हैं, एक डॉक्यूमेंट है जिसमें रिप्रेजेंटेशन होती है आपने जो भी सारा काम किया है, आपकी अचीवमेंट्स क्या हैं एंड आपकी सर्विसेज क्या हैं, आपके साथ काम करने से ब्रांड को क्या फ़ायदा होगा, ये एक media kit आपकी बताती है। सो, एक media kit होने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप कोई बहुत बड़े influencer हो तो आपकी सिर्फ media kit होनी चाहिए। बात यह है कि आजकल आप जाके बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं वो माइक्रो ब्लॉगर्स और माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स के साथ काम करना चाहते हैं। तो आप आपका अगर छोटा सा भी है इंस्टाग्राम अकाउंट तो तब भी आपको अपनी media kit बना लेनी चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको hundreds of thousands of followers की ज़रूरत नहीं है कोलैबोरेशंस के लिए। फॉर सम रीज़न अब काफ़ी सारे ब्रांड्स के लिए माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स के साथ काम करना ज़्यादा अपील करता है और वो बहुत ज़्यादा अब छोटे ब्लॉगर्स को इंगेज करते हैं बहुत सारी कैंपेन्स के लिए। तो अगर आपकी एक स्मॉल और नीश और छोटी सी ऑडियंस भी है तब भी आप बेनिफिट करेंगे अपने लिए एक media kit बनाने से। अच्छा, अब media kit जो है सिर्फ आपकी सोशल ग्रोथ को नहीं रिप्रेजेंट करती, वो आपके पर्सनल स्टाइल को भी रिप्रेजेंट करनी चाहिए। ठीक है, मतलब सिर्फ स्टेटस के बारे में नहीं है, आपकी पर्सनल स्टाइल के बारे में भी होती है media kit. ठीक है, तो media kit बनती कैसे है? media kit में सबसे पहले आपकी होती है बायो, जैसे आपकी इंस्टाग्राम बायो होती है, यहाँ पर भी आपकी बायो होती है। ये सबसे पहली चीज़ है जो कोई भी ब्रांड आपके बारे में पढ़ेगा आपकी media kit में, तो मेक श्योर कि ये आपको फुली रिप्रेजेंट करती है, आपकी बायो आपको फुली सही से रिप्रेजेंट करती है। तो इसमें आपकी पर्सनल टोन, आपका स्टाइल, आपकी पैशन प्रोजेक्ट्स, आपको किस चीज़ का शौक़ है, आपके इंटरेस्ट्स इस सब में नज़र आना चाहिए। तो ये आपकी जो बायो है ना, ये एक फ़ाइन बैलेंस होना चाहिए आपकी एक पॉजिटिव इंट्रोडक्शन और बिजनेस पिच के बीच में। समझ आई? उसके बीच का रास्ता आपने निकालना है, एक फ़ाइन बैलेंस निकालना है between a business pitch and a positive introduction about yourself. So इस पर टाइम लगाएं, बार बार लिखें, एडिट करें, जब तक आप इससे सौ फीसद खुश नहीं होते इसको लिखें, इस पर काम करें, कोई बात। फिर इसमें अपनी शक्ल, अपनी पिक्चर ज़रूर डालें ताकि जो भी आपकी media kit पढ़ रहा हो वो ये देख सके कि भाई ये कौन है जिसके बारे में पढ़ रहा हूँ, ये दिखने में कैसा है, ये कौन है। It's always good to put a face to a name. ज़्यादा आसान होता है आपको समझना आपके एक्सप्रेशंस की वजह से, आपकी शक्ल की वजह से। फिर इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ऑनेस्टली इसमें करंट आप अपनी सोशल मीडिया फॉलोइंग और ऑडियंस के बारे में शेयर करें। इसमें आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए। जो भी आपके ऑनेस्ट स्टेटिस्टिक्स हैं वो मैंने आपको वैसे ही बताया, आपको अपनी इंस्टाग्राम इनसाइट्स में कैसे मिलते हैं वो वहाँ से लेकर इसमें डालें, क्योंकि वैसे भी कोई बात नहीं अगर आपके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स या बहुत ज़्यादा कोई बड़ी ऑडियंस नहीं है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि बहुत सारे ब्रांड्स ढूंढ रहे होते हैं एक सुपर नीश ऑडियंस और एक सुपर नीश मार्केट। तो हो सकता है कि वो आपके पास हो, एक छोटी ऐसी चीज़, ऐसी डेमोग्राफिक आपके पास हो जो किसी और के पास नहीं है। उनको अगर वही चाहिए तो आप उनको वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो खैर है, बस आप अपने ऑनेस्ट नंबर्स लिखें। जिस तरह हो सकता है कि जो भी किसी ब्रांड का मिशन है उस प्रोजेक्ट के साथ या जो भी उनकी कैंपेन है वो ज़रूरी नहीं है कि किसी बहुत बड़े influencer के साथ मैच करती हो, ठीक है। वो बहुत सारी और चीज़ें देखते हैं, सिर्फ नंबर्स नहीं देखते। वो ये भी देखते हैं कि लोकेशन क्या है, क्या पता वो किसी स्पेसिफिक जगह के लोगों को टारगेट करना चाहते हो, तो अगर आपकी ऑडियंस में वो हैं तो वो आपके साथ काम करना चाहेंगे, या वो एक स्पेसिफिक एज को टारगेट करना चाहते हो जो आपकी ऑडियंस में है तो वो आपसे ज़्यादा आपके साथ काम करना चाहेंगे, ठीक है। So don't be afraid to show off your audience जो आपने इतनी ऑनेस्टली और इतने हार्ड वर्क और इतना ऑर्गेनिकली क्रिएट की है और ऑनेस्टली जिसके साथ एक रिलेशनशिप बिल्ड की है, ठीक है। तो आपने इसमें क्या डालना है, इसने अपने इसमें आपने अपने फॉलोअर्स के बारे में इंफॉर्मेशन डालनी है आ, कि आपके फॉलोअर्स कितने हैं, उनकी क्या एज है, उनकी क्या लोकेशन है। अगर कोई आपके दूसरे प्लेटफॉर्म्स भी हैं तो उनकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ डालनी है, जैसे पिंटरेस्ट या ट्विटर या YouTube या फेसबुक, ठीक है। वहाँ पे भी आपके कोई फेसबुक पेजेस हैं या आपका कुछ भी है वहाँ पर, वहाँ पर भी फॉलोइंग है तो उसके बारे में भी आप मेंशन करें। आ, बहुत सारे ब्रांड्स फॉलोअर्स में इंटरेस्टेड तो होते हैं, लेकिन ज़्यादातर ब्रांड्स तब आपकी इंगेजमेंट रेट में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, जिसका मैंने आपको पहले बताया। तो अपनी इंगेजमेंट रेट ज़रूर कैलकुलेट करके यहाँ पर लिखें और डालें। वजह क्या है, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स को इस बात से गर्ज़ होता है कि आप जब कोई चीज़ पोस्ट करेंगे, कोई चीज़ लिखेंगे, उनके साथ उनकी मार्केटिंग करेंगे तो एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आएगा, ऑडियंस इंगेज करेगी, रिएक्ट करेगी, पार्टिसिपेट करेगी। तो ये ब्रांड्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए वो ऑडियंस के नंबर से ज़्यादा ऑडियंस की इंगेजमेंट रेट को देखना चाहते हैं कि आपकी जितनी ऑडियंस है उसके हिसाब से कितनी परसेंटेज ऐसे लोग हैं जो आपसे इंटरेक्ट करते हैं, जो शो करते हैं, जो लाइक, कमेंट, शेयर और सेव करते हैं, ठीक है। ये उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज़ कम्पेयर टू के कितने ज़्यादा हैं। वो ये देखना चाहते हैं कि कितने ज़्यादा लाइक, कमेंट, शेयर करते हैं। अगर आप अपनी इंस्टाग्राम की इंगेजमेंट रेट निकालना चाहते हैं एवरेज, तो आप अपनी लाइक्स, कमेंट्स, शेयर्स, सेव्स को अपनी फॉलोअर्स के नंबर से डिवाइड करें ताकि आपके पास एक परसेंटेज आ जाए। अच्छा, अब क्यों डेमोग्राफिक में इंटरेस्टेड होते हैं ब्रांड्स के, आपके फॉलोअर्स कहाँ से हैं, उनकी क्या एज है, जो कि चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई कि अगर वो वही तरह के उसी तरह के फॉलोअर्स हैं जिनमें वो इंटरेस्टेड हैं, जो उनकी टारगेट ऑडियंस है, तो फिर आप उनके लिए परफेक्ट influencer निकलेंगे। कोई भी ब्रांड जो है जब वो एक influencer के साथ पार्टनर करना चाहता है, जब वो इंटरेस्टेड होते हैं, तो वो जितना आपकी ऑडियंस के बारे में जान सकते हैं वो जानना चाहते हैं, क्योंकि वो अपनी टारगेट ऑडियंस फिगर आउट करना चाहते हैं। ये तो नहीं ना कि भाई अगर वो बेचते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट्स, ठीक है, और आपकी जो ऑडियंस है वो 80% मेल है, तो इनको तो फ़ायदा ही नहीं होगा, ठीक है। इसलिए उनके लिए जेंडर, लोकेशन, एज और इनकम वो इस तरह जज करते हैं कि सो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी ऑडियंस 16 टू 20 ईयर ओल्ड है या 13 टू 20 ईयर ओल्ड है, तो उनको ये होगा कि ये तो बहुत छोटे लोग हैं और मेरी प्रोडक्ट तो बहुत महंगी है, हम तो बहुत महंगी, लाइक हम हमारा तो ज़रा हाई एंड सामान है या हमारा घर का सामान है, राइट, या हाई एंड ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, तो 13 टू 20 ईयर ओल्ड लड़कियां तो वो नहीं नॉर्मली ख़रीदेंगी, तो उनके लिए इस तरह की ऑडियंस यूज़लेस है। फिर वो आपके चाहे जितने भी मिलियन फॉलोअर्स हों उनको फ़ायदा नहीं है। वो एक ऐसे influencer को ढूंढेंगे जिसके पास वो डेमोग्राफिक है जो उनकी चीज़ें ख़रीदना चाहती है in the first place, right. तो वो हाई एंड ब्यूटी ब्रांड है तो वो क्या ढूंढना चाहेंगे कि मे बी 20 टू 35 की ऑडियंस हो या 25 टू 35 की ऑडियंस हो, जो कि ज़्यादातर फीमेल हो, ताकि वो अपनी ब्यूटी प्रोडक्ट बेच सकें। तभी उनको फ़ायदा होगा ऐसे influencer के साथ काम करने का जिसके फॉलोअर्स इस रेंज में आते हैं और इस जगह पे आते हैं। तो वो इनकम भी इस तरह जज कर लेते हैं एज के थ्रू, और जेंडर वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके अलावा अगर आप पहले से काम कर रहे हैं और आप काफ़ी कोलैबोरेशंस या पार्टनरशिप्स कर चुके हैं तो उनको भी ज़रूर अपनी media kit में मेंशन करें, ताकि जो आपके साथ काम करना चाहते हैं वो देखें आपने पहले पार्टनरशिप्स में कैसे काम किया, किस किस ब्रांड के साथ काम किया हुआ है, कोई टेस्टिमोनियल्स हैं तो वो आप डाल दें, आ, अपनी अच्छी अचीवमेंट्स यहाँ पर लिखें, अच्छी अच्छी पार्टनरशिप्स के बारे में शेयर करें ताकि उन्हें अंदाज़ा हो कि आप जो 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 काम करते हैं वो किस तरह का करते हैं। किसी बहुत अच्छी अपनी प्रीवियस कैंपेन्स की भी आप इंगेजमेंट रेट यहाँ डाल सकते हैं कि ये ये मैंने कैंपेन्स की थी और उसमें ये ये इंगेजमेंट मुझे आई, उससे भी अच्छा अंदाज़ा हो जाता है। अक्सर ब्रांड जो है वो ख़ुद मांग लेते हैं कि आप प्लीज़ हमें अपने कुछ पोस्ट्स की इंगेजमेंट रेट्स ज़रा भेज दें ताकि हम अंदाज़ा लगा सकें, ठीक है। सो इससे जो है एक ब्रांड को बहुत अच्छी इंसाइट मिल जाती है आपकी वर्क एथिक की, आप किस तरह का काम करते हैं और उनको फ़ायदा होगा या नहीं। तो बेसिकली आपकी media kit के थ्रू कोई भी ब्रांड ये देखना यही चाहता है कि उन्हें आपके साथ काम करने में कितना फ़ायदा होगा और क्या आप उनके ब्रांड के लिए, उनके प्रोडक्ट या सर्विस के लिए परफेक्ट influencer हैं या नहीं।
ठीक है, तो ये हो गई हमारी media kit. Thank you so much for watching this video. Next video में हम बात करेंगे अंडरस्टैंड करना कि किस ब्रांड के साथ काम करना चाहिए एज एन influencer आपको, और दूसरा ये कि आपकी क्या वैल्यू है, अपनी वैल्यू का अंदाज़ा कैसे लगाना कि आपको कितना चार्ज करना चाहिए और ये चीज़ आपको कैसे पता चल सकती है। सो अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।